वैष्णव धामों के बारे में कुछ सवाल। मित्रों, वैष्णव धाम का मतलब है भगवान हरि के लोक। ये ऐसे लोक हैं जहाँ पे जाने के बाद व्यक्ति फिर से वापस नहीं आता। मित्रों, मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं वैष्णव धामों के बारे में। लोगों को वैष्णव धामों के बारे में कुछ सवाल है और मिथ्स हैं। आज इसी एक ही video में उन सारे मिथ्स को तोड़ेंगे, तो बिना किसी तरीके video शुरू करते हैं। दोस्तों, पूरे भारत में सनातन धर्म का प्रसार करना ये हमारा मिशन है। अगर आपको हमारे प्रयास अच्छे लगते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए। और पहला सवाल है, vaishnav dham kitne hai? मित्रों, लोग समझते हैं कि saketdham, vaikunthdham और golokdham बस ये तीन ही वैष्णव धाम हैं, पर मित्रों ऐसा नहीं है। वैष्णव धाम भी अनेक हैं। जैसे अनंत कोटि ब्रह्मांड है, वैसे ही अनंत कोटि वैष्णव धाम है। भगवान विष्णु जी के सिर्फ 23 अवतार नहीं है, विष्णु जी के अनंत अवतार और नाम है। इस कारण वैष्णव लोकों की भी कोई लिमिट नहीं है। तो वैष्णव धाम भी एक नहीं बल्कि अनेक हैं। तो यह पहला सवाल। और दूसरा सवाल है, कैलाश धाम शैव धाम है या वैष्णव धाम है? मित्रों, कैलाश धाम भी वैष्णव धाम ही है, क्योंकि भगवान सदाशिव महाविष्णु जी के पूर्ण अवतार हैं और राम जी के शुद्ध भक्त हैं। कैलाश धाम में भी राम भक्ति की ही प्रधानता है। भगवान एक ही हैं और वो हैं भगवान श्री हरि। भगवान शिव जी भी उनकी अवतार होने की वजह से कैलाश धाम को भी वैष्णव धाम कहा जाता है। शिव जी की राइट आंख राम जी हैं और लेफ्ट आंख जानकी जी हैं और उनका तीसरा नेत्र सीताराम के प्रति भक्ति का नेत्र है, इसलिए ये भी एक वैष्णव धाम ही है। और तीसरा सवाल है, saketdham, vaikunthdham और golokdham में श्रेष्ठ कौन सा लोक है? साधकों, saketdham, vaikunthdham और golokdham में कोई छोटा या बड़ा नहीं है, ये तीनों भी एक समान है। vaikunth dham में ऐश्वर्य बहुत है, saketdham में ऐश्वर्य और शुद्ध भक्ति बहुत है और golokdham में प्रेम स्नेह बहुत है। vaikunth dham और saketdham में भगवान से मिलने के लिए उनके महल में जाना पड़ता है, पर golokdham में हम श्री कृष्ण जी से डायरेक्ट मिल सकते हैं। vaikunth dham और saketdham में आप विष्णु जी और राम जी के पास नहीं बैठ सकते, आप उनके पैर नहीं दबा सकते, आप उनके साथ नाच नहीं सकते, आप उनके साथ खेल नहीं सकते, आप उनके आलिंगन में नहीं रह सकते। पर golokdham में आप श्री कृष्ण जी से ये सारी चीजें कर सकते हैं। बस इन तीनों में यही फर्क है, बाकी सब सेम है। और चौथा सवाल है, क्या वैष्णव धाम के लोग दूसरे धामों को आ जा सकते हैं? मित्रों, अगर आप golok dham को जाते हो तो आप कभी भी विष्णु जी से और राम जी से मिलने के लिए saketdham, vaikunthdham, नरसिंह धाम, कैलाश धाम, संतानक लोक आदि आप लोगों को जा सकते हो। आप कभी भी दूसरे धामों को आ जा सकते हो। भगवान श्री हरि एक ही हैं, बस उनके रूप अलग-अलग होने की वजह से भक्तों को यह स्वतंत्रता है कि वे किसी भी हरि के लोक में आ जा सकते हैं। इवन आप स्वर्ग लोक, ब्रह्म लोक, पृथ्वी लोक इनमें भी आ जा सकते हो। भक्तों को फुल फ्रीडम होता है, वो कभी भी कहीं भी घूम सकते हैं। तो यह चौथा सवाल।
और पांचवा सवाल है, हरे कृष्ण महामंत्र में चार बार कृष्ण नाम आ रहा है और चार बार राम नाम आ रहा है, तो हम साकेत धाम को जाएंगे या golok dham को जाएंगे? मित्रों, अगर आप इस मंत्र को स्टार्ट करते हुए हरे कृष्ण पहले बोलते हो तो आप golok dham को जाएंगे, पर अगर आप हरे राम पहले बोलते हो तो आप साकेत धाम को जाओगे। हरे कृष्ण महामंत्र राम भक्तों के लिए भी है और कृष्ण भक्तों के लिए भी है। आप जिस भाव से स्टार्ट करते हो आप उसी भगवान को प्राप्त करते हो, इसलिए आप हरे कृष्ण महामंत्र ठीक से बोले। और छठा सवाल है, जब ब्रह्मा जी की मृत्यु होती है तब क्या वैष्णो धाम भी विनष्ट हो जाते हैं? मित्रों, इसका जवाब है नहीं। ब्रह्मा जी की मृत्यु के बाद सिर्फ ब्रह्मांड ही विनष्ट होते हैं, सारे वैष्णो धाम अविनाशी हैं, इसको कोई भी कुछ नहीं कर सकता। इवन राक्षसों की पहुंच भी इन धामों में नहीं है। ये सारे लोग अविनाशी भगवान श्री हरि के हैं, इस कारण ये सब अविनाशी हैं। और सातवां सवाल है, वैकुंठ धाम जाने के लिए किसकी अनुमति चाहिए? मित्रों, वैकुंठ धाम को जाने के लिए गर्भोदकशायी विष्णु जी की अनुमति चाहिए। गर्भोदकशायी विष्णु जी भौतिक जगत और आध्यात्मिक जगत के बीच में हैं, उनकी अनुमति के बिना कोई भी वैकुंठ लोगों को नहीं जा सकता। इसलिए ज्ञान योगी, अष्टांग योगी और निर्विशेषवादियों की पहुंच यहाँ पे नहीं है, क्योंकि इन्होंने कभी भी भगवान श्री हरि का नाम नहीं लिया, इसलिए भक्त बने और वैष्णव धामों को प्राप्त करें। और आठवां सवाल है, सारे वैष्णव धामों में सर्वश्रेष्ठ लोक कौन सा है? मित्रों, सारे वैष्णव धाम एक समान ही है, पर साकेत धाम में और golok dham में प्रेमी भक्तजन रहने की वजह से इन दो धामों को सर्वश्रेष्ठ कहा जाता है। जितनी आसानी से इन धामों में हम भगवान से मिल सकते हैं, उतना दूसरे किसी भी लोक में भगवान से नहीं मिल सकते। vaikunth dham में विष्णु जी से मिलने के लिए सात दरवाजों को पार करना पड़ता है और चौदह पार्षदों की अनुमति लेनी पड़ती है। साकेत धाम में राम जी से मिलने के लिए सिर्फ एक दरवाजे को पार करना पड़ता है और सिर्फ दो पार्षदों की अनुमति लेनी पड़ती है। पर golok dham में ऐसी कोई रोक टोक नहीं है। आप कभी भी कृष्ण जी और राधा रानी से मिल सकते हैं, उनके साथ खेल सकते हैं, उनके साथ नाच सकते हैं, उनके पैर दबा सकते हैं, उनके साथ हरि कथा कर सकते हैं। ऐसे golok dham में फ्रीडम बहुत है। और नौवां सवाल है, वैष्णव धाम जाने की टिकट कौन सी है? साधकों, वैष्णव धाम जाने की टिकट है नाम जप। अगर आप ये टिकट पाना चाहते हैं तो आप किसी गुरु के पास जाइए और उनसे नाम की दीक्षा लें। अगर आप दीक्षा नहीं ले सकते तो आप ऐसे भी जाप कर सकते हैं। और अगला सवाल है, क्या कोई ज्ञान योगी या अष्टांग योगी वैष्णव धामों को प्राप्त कर सकते हैं? मित्रों, कोई भी ज्ञान योगी, अष्टांग योगी या निर्विशेषवादी वैष्णव धामों को प्राप्त नहीं कर सकते, क्योंकि इनमें भक्ति का लेश मात्र भी नहीं होता। ये लोग निराकारवादी हैं, ये लोग भगवान के रूप को नकारते हैं, ये नाम को नकारते हैं, गुणों को नकारते हैं, लीलाओं को नकारते हैं। इस कारण इनको भगवान कभी प्राप्त नहीं हो पाते। ये लोग जन्म जन्मांतर तक ब्रह्मांड में ही घूमते रहते हैं, सिर्फ भक्ति से इन धामों को प्राप्त किया जा सकता है और दूसरा कोई मार्ग नहीं है। और ग्यारहवां सवाल है, ब्रह्म ज्योति के ऊपर वैष्णव धाम है या उसके नीचे है? मित्रों, ब्रह्म संहिता के अनुसार ब्रह्म ज्योति श्री कृष्ण जी के शरीर से निकलने वाला तेज मात्र है। ब्रह्म ज्योति वैष्णव धामों के ऊपर नहीं है, वैष्णव धाम ब्रह्म ज्योति के ऊपर है। भगवान कोई निराकार ब्रह्म नहीं है, भगवान का वास्तविक स्वरूप साकार ही है। निराकार ज्योति भगवान श्री कृष्ण जी से निकलने वाला तेज है। ज्योति भगवान नहीं, श्री हरि भगवान है। और बारहवां सवाल है, क्या वैष्णव धामों में माया आ सकती है? मित्रों, भागवतम के अनुसार माया का क्षेत्र ब्रह्मांड तक ही सीमित है। माया भगवान के आसपास भी नहीं फटक सकती। माया को भगवान विष्णु ब्रह्मांड के बाहर जाने नहीं देते। इस कारण माया भगवान के धाम में प्रवेश नहीं कर सकती है। तो साधकों, यही कुछ सवाल थे जो मुझे बार-बार आ रहे थे। I hope आपके वैष्णव धामों के विषय में जो मिथ्स थे वो टूट गए होंगे। अगर आप इन दिव्य धामों को प्राप्त करना चाहते हो तो हर दिन हरे कृष्ण महामंत्र का जाप करें, इसी से आप इनमें प्रवेश पा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। हरे कृष्ण। दोस्तों, हम हमेशा सनातन धर्म के बारे में ऐसे ही गुप्त ज्ञान हमेशा लाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और थर्ड बात क्या है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट हमेशा इस चैनल से हमेशा मिलती रहेंगी। इसलिए आप क्या कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and go self made.